कार कैसी लगी आपको मोदी जी के भाशन कैसे लगे अच्छे लगे उन्होंने कहा कि बिहार के जो हमारे सैनिक शहीद हुए उनके सामने प्रधान मंत्री अपना सिर जुकाते हैं नरेंद्र मोटी जी ने कहा पूरा देश पूरा देश उनके सामने बिहार के शहीदों के सामने सिर जुकाता है मगर सवाल ये नहीं है सवाल सिर जुकाने का नहीं है सवाल दूसरा है जब बिहार के जब बिहार के युवा सैनिक शहीद हुए उस दिन हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री ने क्या कहा और क्या किया सवाल वो है लदाख में गया हूँ लदाख में हिंदुस्तान की सीमा है और उस सीमा पे बिहार के उत्तर प्रदेश के बाकी प्रदेशों के युवा अपना खून अपना पसीना देकर हिंदुस्तान की रेखा जमीन की रक्षा करते हैं लदाख में ऐसी जगह है जहां माइनस बीस पच्चिस तीस डिगरी सेल्सियस का टेंपरिचर है एसी जगह है जहां हमारे सेनिकों को दस पंदरा दिन पोस्त तक पहुचने के लिए चलना पड़ता है सियाचिन में हमारे युवा ठंड से मरते हैं मगर वापिस नहीं आते भूके रह जाते हैं वापिस नहीं आते उन्होंने अजादी के दिन से बाद हिंदुस्तान की सीमा की रक्षा की सवाल यह है कि जब चाइना की सेना ने हमारे 20 सेनिकों को मारा शहीद किया और हमारी जमीन ली बाई और बहनों 1200 किलोमेटर हिंदुस्तान की जमीन चाइना ने ली है हिंदुस्तान के अंदर है सवाल यह है कि जब चाइना हमारी जमीन के अंदर आए तो हमारी प्रधान मंत्री ने हमारे वीरों का आपमान करते हुए यह क्यूं बोला कि हिंदुस्तान के अंदर कोई नहीं आया सवाल भाईयों और बेनों ये हैं आज कहते हैं मैं सिर जुकाता हूँ मगर हिंदुस्तान की सेना का अपमान नरेंद्र मोदी ने किया जब उन्होंने देश को जूट बोला कि चाइना का कोई भी सेनक हिंदुस्तान के अंदर नहीं आया सवाल ये है नरेंद्र मोधी जी ये चाइना को सेनक जो हिंदुस्तान के अंदर बैखे है इनको आप बाहर कब निकालोगे सवाल ये है आप सिर जुकाने की बात मत कीजिए आप हमारे वीर सरेकों को ये बताइए कि चाइना को आप हिंदुस्तान से कब बाद बेखोगे ये बताइए और यहां आकर उटे सीधे जूट मत बोलिए यहां बिहारियों को जूट मत बोलिए आप बिहारियों को ये समझाइए कि आपने उनको रोजगार कितना दिया और कप पिछले चुनाओं मैं बोला था और दो कड़ों और युबाओं को रोजगार डूँगा मिला किसी को मिला जीरो आते हैं कहते हैं किसानों के सामने में सिर जुकाता हूँ सेना के सामने में सिर जुकाता हूँ मजदूरों के सामने में सिर जुकाता हूँ छोटे भी अपारियों के सामने में सिर जुकाता हूँ और दूसरे घर जाते हैं और अम्बानी और अदानी का काम करते हैं भाशन आपको देंगे सिर्छ जुखाएंगे आपके सामने मगर जब काम करने का समय आएगा तो फिर काम किसी और का करेंगे नौट बंदी की तो उसकी फाइदा हुआ आपको आप बहेंगे सामने कढ़े हुए ना तो एसी दूप में खड़े थे ना बारेश में खड़े थे ना आपने अपना पैसा ब 66 में डाला डाला ठीक है कैशा का गया आपका पैसा कहा गया हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोगों के जेब में अंदर आपसे कहा काले धन के खिलाब लड़ाई क्या अधानी जी बैंक के सामने खड़े थे क्या अमबानी जी बैंक के सामने खड़े दिखे आपको नए वो इसी कमरे में आपका पैसा चीना और उनका कर्जा माद किया हमारी सरकार थी सत्तर हजार करोर रुपे किसानों का कर्जा माद किया था पंजाब में हमारी सरकार पंजाब में किसानों का कर्जा माद किया मध्यप्रदेश में सरकार बनी मध्यप्रदेश में करजा माथ किया 36 गड़ में करजा माथ किया नोट बंदी पर नहीं रुके उसके बाद GST लागू की सब चोटे वियापारिकों खतम कर दिया किसके लिए हिंदुस्तान के सबसे बड़े अमीर लोगों के लिए बाई और बेनों आप समझो रास्ता साफ किया जा रहा है अमबानी और अधानी के लिए नरेंद्रमोदी रास्ता साफ कर रहा है किसानों को मजदूरों को परे कर रहा है चोटे दुकानदारों को प्तरे कर रहा है आने वाले समय में आपका पूरा गापूरा धन हिंदुस्तान के दो तीन पुंजे पतियों के हाथ में हो जाएगा आपके खेत आपसे छीन लिये जाएंगे और इनके हाथ चले जाएंगे तीन नए कानून बनाए हैं किसानों पर आक्रमन करने के तीन नए कानून बनाए बिहार में इनोंने पहले कर दिया था अब यह पूरे देश में कर रहे हैं अब यह पूरे देश में कर रहे हैं यहाँ पे इनोंने मंडी खतम की MSP खतम की अब ये पूरे देश में मंडियों को, MSP को कتم कर रहे हैं लाकओं लोगों को धन्वा लाकों लोगों को बेरोज़गार करने जा रहे हैं और जहां भी जाते हैं आपसे जूट बोलते हैं हिंदुस्तान की जमीन किसी नहीं ली लाकों लोगों को मैंने रोजगार दिया किसानों के साथ प्रदान मंत्री हूँ ख़़ा हूँ मगर काम सिरफ उन दो लोगों का होता है एरपोर्ट रेलवे लाइन आपके खेट माइन्स जो भी उनको चाहिए नरेंद्र मोदी देता है आप लोग दिखते रह जाते हूँ अब आपके हाथ में चावी है अब नरेंद्र मोदी जी के हाथ में नितीज जी के हाथ में चावी नहीं अब चावी है आपके हाथ में जो निन्ने आप लोगे वो बिहार में होने जा रहा है और अब इनको हराना है बिहार के लिए बिहार की विकाज की सरकार बिहार के किसानों की मजदूरों की सरकार अब बिहार में लानी है कुरोना हुआ नरेंद्र मोदी जी ने कहा बाइस दिन में लड़ाई जीती जाएगी बिहार के सब मजदूरों को दिल्ली से बाकी प्रदेशों से भगाकर भगाकर बिहार बेजा जब पैदल आए जब आप पैदल आरे थे जब आप भूके थे जब आप प्यासे थे तो नरेंद्र मोदी क्या कह रहे थे नरेंद्र मोदी जी ने आपकी मदद की बिहार के मजदूरों की मदद की मजदूरों के समने सर जुकाते हैं मगर जब समय आता है तो मदद नहीं करते आप भूके प्यासे मरे आप हजारों किलोमेटर चले नरेंद्र मोदी जी ने आपको ट्रेन नहीं दी पस नहीं दी नरेंद्र मोदी ने आपसे कहा भूके हो तो क्या हुआ प्यासे हो तो क्या हुआ हजारों किलोमेटर चलो अब बिहार की ओर चलो मर जाओ पिस जाओ मुझे कोई फरक नहीं पड़ता यह सचाई है भाई और बहनों सचाई आपको पहचाननी पड़ेगी क्यूंकि जब आप सचाही पहचानोगे तभी यह देश और यह प्रदेश आगे बढ़ेगा और मुझे में पूरा भरूसा है कि इस बाइश सचाई को पहचानने जा रहा है इस बार पिहार नरेंद्र मोदी को नितीश कुमार को जवाब देने जा रहा है सही जवाब इस बार मिलेगा नरेंद्र मोदी को आप दूर दूर से आए इसके लिए आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद कॉंग्रेस पार्टी और गटबंदन के हमारे जो केंडिडेट्स हैं उनका पूरा समर्थन कीजिए उनको जिताइए और बिहार में एक नई सरकार लाइए बहुत बहुत धन्यवाद जहन